हेलो आज नमस्कार, मेरा नाम है sandeep chauhan, आप देख रहे हैं CHAUHAN UK vibes। तो भाई जो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो प्लीज़ मेक श्योर इस वाली वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे Luxembourg के बारे में। काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आए थे, क्वेश्चन आए थे कि सर हम लोग Luxembourg में जाके कैसे एज ए रजिस्टर्ड nurse काम कर सकते हैं। और जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि Luxembourg हमेशा टॉप के ऊपर रहती है ना अपनी लिस्ट के अंदर, कि जो सबसे ज़्यादा नर्सेज को सैलरी देती है, जहाँ पे जाके नर्सेज अच्छा पैसा कमा सकती है। तो हमेशा जो टॉप कंट्रीज होती है ना जहाँ पे सबसे ज़्यादा पे किया जाता है, तो Luxembourg हमेशा वहाँ पे टॉप में रहती है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Luxembourg के बारे में कि क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज होंगे, आपको क्या-क्या आपको डिग्री चाहिए या डिप्लोमा चाहिए, क्या आपको वर्क एक्सपीरियंस चाहिए या नहीं चाहिए, क्या आपको डॉक्यूमेंटेशन चाहिए। तो सारी चीज़ें इस वाली वीडियो के अंदर कवर हो जाएंगी। अगर आप Luxembourg के अंदर एज रजिस्टर्ड nurse काम करना चाहते हो तो हम लोग सारी चीज़ें इसके अंदर कवर करने वाले हैं, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आपको ज़्यादा इधर उधर नहीं घुमाते हैं, सीधा पॉइंट के ऊपर आते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी के बारे में कि अगर आपको रजिस्टर्ड nurse बनना है Luxembourg में तो आपकी एलिजिबिलिटीज़ क्या क्या होंगी, है ना। तो सबसे पहले काफ़ी सारे लोग सवाल करते हैं कि क्या जीएनएम वाले Luxembourg में एज रजिस्टर्ड nurse काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो हाँ, जीएनएम वाले कर सकते हैं, क्योंकि जो Luxembourg है उसका जो गाइडलाइन है उसके अंदर लिखा हुआ है कि एटलीस्ट आपको तीन साल की NURSING course आपको करना पड़ेगा। और जैसे कि आपको पता है जो अपनी जनरल NURSING है वो तीन साल की होती है। अगर आपके पास जीएनएम या बीएससी NURSING है तो आप लोग Luxembourg के अंदर एज ए रजिस्टर्ड nurse काम कर सकते हैं। उसके बाद बात आती है एक्सपीरियंस की कि क्या हमें एक्सपीरियंस चाहिए। तो हाँ, आपको एक्सपीरियंस कम से कम एक साल का चाहिए। आपकी NURSING डिप्लोमा या फिर आपकी जो डिग्री है वो खत्म होने के बाद, रजिस्ट्रेशन आने के बाद अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग Luxembourg के लिए ट्राई कर सकते हैं। आप लोग अपनी जो एप्लीकेशन है वो वहाँ पे लगा सकते हैं। तीसरी चीज़ आती है लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी। तो देखिए लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी के अंदर मैं आपको बताऊं तो जो Luxembourg जो कंट्री है वो तीनों साइड से किस चीज़ से घिरी हुई है, बेल्जियम से, जर्मनी से और फ्रांस से, है ना। तो अगर आपको Luxembourg में काम करना है तो खाली इंग्लिश से यहाँ पे काम नहीं चलेगा। जो आपकी लैंग्वेज है वहाँ पे तीन मेन लैंग्वेजेस बोली जाती हैं। सबसे पहले है आपकी जर्मन, दूसरी आपकी फ्रेंच और तीसरी है लग्जमबर्गिश। तो अगर आपके पास इन तीनों लैंग्वेज के अंदर या फिर इनमें तीनों में से किसी भी एक लैंग्वेज के अंदर अगर आपके अगर आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट क्लियर है तो आप लोग यहाँ पे आके काम कर सकते हैं। तो आपको मैंने तीन लैंग्वेज अभी बता दी है, आपको या तो जर्मन आनी चाहिए या आपको फ्रेंच आनी चाहिए या फिर आपको लग्जमबर्गिश आनी चाहिए। तो काफ़ी सारे लोग ये सवाल करते हैं कि सर अगर इतनी अच्छी कंट्री है, इतना ही अच्छा पे करती है, मैं आपको पेमेंट भी बताऊंगा कि आपको आपकी सैलरी कितनी होगी, है ना। इतना ही अच्छा अगर पे करती हैं तो लोग Luxembourg क्यों नहीं जाते हैं। तो यही मेन रीज़न है कि आपको इन तीन लैंग्वेज से एक लैंग्वेज आपको आनी चाहिए और वो ही एक मेन रीज़न है जो ज़्यादातर लोग वहाँ पे मूव नहीं करते, क्योंकि इंग्लिश बोलना काफ़ी ईजी है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी जो कंट्री है वो हिंदी और इंग्लिश में बात करते हैं हम लोग, है ना वहाँ पे। तो हमारे लिए हिंदी और इंग्लिश काफ़ी ज़्यादा ईजी है, बट बहुत कम लोग हैं जिनकी जो कॉम्पिटेंसीज जर्मन में या फिर फ्रेंच के अंदर या फिर लग्जमबर्गिश के अंदर है। तो यही एक जो लैंग्वेज बैरियर है, यही एक मेजर सेटबैक है जिसकी वजह से लोग Luxembourg जाके काम नहीं करते हैं। बाकी जो एप्लीकेशन है काफ़ी ज़्यादा ईजी है, प्रोसेस है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, वीज़ा प्रोसेस है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, बट जो मेन बैरियर आता है वो आता है लैंग्वेज बैरियर। तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे यहाँ पे आपकी एलिजिबिलिटीज़ के बारे में। तो सबसे पहले या तो आपके पास जीएनएम होनी चाहिए या फिर बीएससी NURSING होना चाहिए। दूसरा, आपके पास आपकी NURSING कंप्लीट होने के बाद एक साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए आफ्टर योर रजिस्ट्रेशन। और जो आपकी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी जो एग्जाम है उसके अंदर जो आपका मिनिमम स्कोर चाहिए वो बी लेवल टू आपका मिनिमम होना चाहिए, चाहे जर्मन में हो या फ्रेंच में हो, तो आपके पास ये वाला स्कोर यहाँ पे होना चाहिए। तो ये सबसे मेन क्राइटेरिया है यहाँ का, है ना, इसलिए लोग कम जाते हैं यहाँ पे। चलिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पे कि आप लोग किस तरीके से अप्लाई कर सकते हो Luxembourg कंट्री के अंदर अगर आपको एज रजिस्टर्ड nurse बनना है तो, तो आप लोगों को अप्लाई करना पड़ेगा through M H E R, ministry of higher education and research. अगर आप लोग वहाँ पे जाते हैं, आपके पास वो जो फॉर्म है, मैं आपको एक काम करूँगा, मैं सारे जो भी आपके लिंक्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इवन मैं आप लोगों को वेबसाइट्स के जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहाँ से आप लोग जॉब ढूंढ सकते हो। इवन आप लोगों को जो एजेंसी के जो नाम है वो भी मैं यहाँ पे डाल दूंगा, ताकि आप लोग गूगल जा गूगल करके आप लोग आराम से सर्च कर सको कि उनके पास जॉब है या नहीं है, या फिर वीज़ा एप्लीकेशन वो लोग प्रोसीड कर रहे हैं या नहीं कर रहे, तो सारी चीज़ें मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो एम एच ई आर में अगर आप लोग जाके अपनी एप्लीकेशन फिल करते हैं तो उसके लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स मैंडेटरी हैं और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लोगों के पास होने चाहिए, तो उसकी लिस्ट मैं आप लोगों को यहाँ पे जरूर देता हूँ, ताकि जब आप लोग वेबसाइट के ऊपर जाओ या एजेंसीज के पास जाओ तो एटलीस्ट आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंटेशन वहाँ पे होने चाहिए। सबसे पहला डॉक्यूमेंट है वो है आपका एजुकेशनल ट्रांसक्रिप्ट। तो जिस भी कॉलेज से आपने जी एन एम या फिर nursing, B S C nursing करी है तो उसकी आपके पास ट्रांसक्रिप्ट होनी चाहिए। सेकंड आता है आपकी आईडी की फोटोकॉपी, जो कि हमारा पासपोर्ट है ना, ओरिजिनल पासपोर्ट की आपके पास फोटोकॉपी यहाँ पे होनी चाहिए। उसके बाद आपके पास होना चाहिए आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड, जो कि हमारा पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट है। अगर आप लोग इंडिया से देख रहे हैं तो आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट, अगर आप लोग यूके से देख रहे हैं और यूके से आप लोग अप्लाई करते हैं तो आपके पास यहाँ पे आपका डीबीएस होना चाहिए। उसके बाद हमारा पॉइंट आता है health certificate, good health certificate, जिसके अंदर आपकी साइकोलॉजिकल और फिजिकल दोनों हेल्थ देखी जाती है। और ये सर्टिफिकेट आपको कहाँ से मिलेगा? कोई भी रजिस्टर्ड डॉक्टर जिसके पास एम बी बी एस है या फिर खुद का क्लिनिक है या फिर हॉस्पिटल है, तो वहाँ से आप लोग गुड हेल्थ सर्टिफिकेट आप लोग ले सकते हैं, जिसके अंदर आपकी जो फिजिकल और मेंटल हेल्थ दोनों वहाँ पे डिक्लेयर करी जाएंगी कि हाँ, जो भी बच्चा अप्लाई कर रहा है इस जॉब के लिए या फिर इस पोस्ट के लिए, वो फिजिकली और मेंटली सही है, साउंड है, है ना। और एटलीस्ट जो डॉक्यूमेंटेशन चाहिए वही है जो सबके इशू आ रहे हैं ना, वो ये है कि आपकी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी एग्जाम आपका यहाँ पे क्लियर होना चाहिए, या तो फ्रेंच में, लग्जमबर्गिश में, या फिर आपकी जर्मन लैंग्वेज के अंदर आपका एग्जाम क्लियर होना चाहिए। जो उसका स्कोर है वो है बी लेवल टू। अगर आपके पास ये सारी डॉक्यूमेंटेशन अवेलेबल हैं तो आप लोग एम एच ई आर में जाके अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आपका वीज़ा प्रोसेस होगा, वीज़ा एप्लीकेशन होगी। और वीज़ा एप्लीकेशन के लिए क्या क्या आपको डॉक्यूमेंटेशन चाहिए वो मैं आप लोगों को यहाँ पे लिस्ट बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको जो सबसे मेन डॉक्यूमेंटेशन चाहिए वो है आपका पासपोर्ट, और जो पासपोर्ट की वैलिडिटी है वो मिनिमम सिक्स मंथ्स तक वहाँ पे होनी चाहिए। उसके बाद जो आपने एप्लीकेशन भरी है उससे आपको जो ऑफर मिला है, जो ऑफर लेटर मिला है, वो वहाँ पे चाहिए आपके वीज़ा एप्लीकेशन के लिए। इसके बाद हमें चाहिए हेल्थ कवरेज, हमारी जो हमारा इंश्योरेंस है वो यहाँ पे चाहिए। और जितने भी डॉक्यूमेंटेशन मैंने आपको बताए जो आपके अकेडमिक्स हैं और आपकी जो लैंग्वेज के हैं, वो सारे डॉक्यूमेंटेशन आपके पास होने चाहिए ताकि आप लोग अपने वीज़ा के लिए यहाँ पे जो एप्लीकेशन है उसको अप्लाई कर सकें। ये कहाँ पे आपको अप्लाई करना पड़ेगा, जो एम्बेसीज होती है अपनी इंडिया के अंदर जो एम्बेसी है, आप वहाँ पे जाके ये अपनी जो एप्लीकेशन है वीज़ा एप्लीकेशन वहाँ पे जाके अपने प्रोसीड कर सकते हैं और वहाँ पे जाके अपनी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे बात कर ली हैं। अब सबसे मेन चीज़ आती है कि अगर हम लोग Luxembourg में जाके काम करते हैं तो हमें बेनिफिट्स क्या क्या मिलेंगे हमारे, क्योंकि जब मैं यूके आता हूँ तो जब भी हम लोग किसी दूसरी कंट्री में जाते हैं तो हमारा सबसे मेन कंसर्न ये होता है कि अगर हम इस कंट्री में जाके काम करेंगे तो हमारे बेनिफिट्स क्या क्या होंगे। तो सबसे नंबर वन जो बेनिफिट आता है अगर आप लोग Luxembourg में एज रजिस्टर्ड nurse काम करते हैं वो आता है आपका वीज़ा स्पॉन्सरशिप, क्योंकि काफ़ी सारे लोग हैं जिनका बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग नहीं है, उनको वीज़ा स्पॉन्सरशिप चाहिए। तो सबसे अच्छी चीज़ है कि आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपको वीज़ा स्पॉन्सरशिप दोनों चीज़ें आप लोगों को प्रोवाइड करता है ताकि आप लोग Luxembourg में जाके काम कर सकते हैं। सेकंड चीज़ आती है आपकी हेल्थ कवरेज, जो कि आपका इंश्योरेंस, तो हेल्थ केयर कवरेज है वो आपको वहाँ पे प्रोवाइड करता है आपका एम्प्लॉयर।
तीसरी चीज़ जो आपको प्रोवाइड करते हैं वो है आपकी एनुअल लीव। एनुअल लीव काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, अगर आपको घर आना है तो भी आपको पैसे पैसे मिलते हैं उस चीज़ के ना। एनुअल लीव काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि वो पेड होती है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं पेंशन एंड रिटायरमेंट, क्योंकि पेंशन और रिटायरमेंट आप सभी लोगों को इस चीज़ के बारे में पता है कि at the age of retirement आपको पेंशन की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो आपकी जो पेंशन है वो भी आपको एम्प्लॉयर की तरफ से यहाँ पे आपको मिलती है। और लास्टली हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे सैलरी के बारे में। तो सैलरी एक ऐसा पॉइंट है जिसको लेके सब लोग ये बोलते हैं कि हमें Luxembourg जाना है, हमें Luxembourg जाना है, और सब लोग मुझे भी कमेंट करते हैं कि सर Luxembourg के ऊपर वीडियो बनाओ। तो Luxembourg के अंदर जो आपकी इनिशियल सैलरी होगी, अगर कोई फ्रेशर nurse भी वहाँ पे जाते हैं जिसके पास एक साल का एक्सपीरियंस है, मतलब एंट्री लेवल जो nurse होती है उसकी जो सैलरी होती है वहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड यूरोस होती है पर एनम। तो एक साल के अंदर आप लगभग सत्तर हज़ार यूरोस वहाँ पे कमाओगे। इसलिए जो Luxembourg है हमेशा टॉप कंट्री में गिनी जाती है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा सैलरी आपको वहाँ पे प्रोवाइड की जाती है ना। तो मेरे हिसाब से मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी कि क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन आपको चाहिए, किस वेबसाइट के थ्रू जाके आप लोग ये सारी चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं। अब मेन चीज़ आती है कि कौन कौन सी एजेंसीज को आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा ताकि आप लोग Luxembourg के अंदर एक स्पॉन्सर जॉब ढूंढ सको, और कौन कौन सी वेबसाइट्स ऐसी हैं जिसके पास आप जाके अपनी जो स्पॉन्सर जॉब है वो लोग वो सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे ढूंढ सको। तो मैं कुछ वेबसाइट्स के नाम आप लोग को यहाँ पे बता देता हूँ जिसके थ्रू आप लोग ये वाली जो जॉब्स हैं इनके लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहली वेबसाइट है वो आपकी लक्स जॉब्स डॉट ई यू है ना। जो आपकी सेकंड वेबसाइट है वो है आपकी जॉब्स डॉट एल यू। जो आपकी थर्ड वेबसाइट है वो आप सभी लोगों को पता है, हम लोग इंडिया में भी यूज़ करते हैं लिंक्डइन जॉब्स, तो आप लोग उसके ऊपर भी जाके इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हो Luxembourg की जॉब्स के लिए। जो हमारी लास्ट वेबसाइट है जो मैं रिकमेंड करना चाहूँगा आप लोगों को वो है, जो लास्ट वेबसाइट है आप लोगों के लिए वो है आपकी यूरिस Luxembourg. तो आप लोग इन वेबसाइट्स के थ्रू जाके अपनी जो जॉब है वो वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी जो एजेंसीज के नाम है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप लोग उनको भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो जॉब्स के लिए। अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंटेशन हैं, अगर आपके पास लोग लैंग्वेज प्रोफेशन एग्जाम है, तो आप लोग जाके इन एजेंसी से उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो अपनी जॉब के लिए। तो ये जो वीडियो मेरा बनाने का पर्पस यही था कि काफ़ी सारे लोग ये चीज़ पूछते हैं Luxembourg के बारे में, है ना। बट जो सबसे मेन बैरियर आता है, जो एक स्टेप बैक है सभी लोगों के लिए कि हमारे पास ये लैंग्वेज नहीं है, ना ही हमारे पास फ्रेंच है, ना ही लग्जमबर्गिश है और ना ही हमारे पास जर्मन लैंग्वेज है। तो यही एक मेन बैरियर है जिसकी वजह से ज़्यादातर जो nurses हैं वो Luxembourg मूव नहीं होती हैं। तो अगर आपके पास इन लैंग्वेज के अंदर प्रोफिशिएंसी है और आप लोगों के पास बी लेवल टू अगर आपका यहाँ पे क्लियर है इन लैंग्वेजेस के अंदर, तो आप लोग Luxembourg के अंदर ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा जॉब्स वहाँ पे अवेलेबल भी हैं। और अगर आप लोगों को बाकी कंट्रीज़ के बारे में जानना है कि किस तरीके से आप उस कंट्री के अंदर बाकी कंट्रीज़ के अंदर जॉब कर सकते हैं, तो मैंने जो प्लेलिस्ट बनाई है इसके अंदर डिफरेंट कंट्रीज़ हैं, आप लोग जाके देख सकते हैं आपको कौन कौन सी कंट्री में काम करना है। और मैंने काफ़ी डिटेल वीडियोस इनके ऊपर बना रखे हैं, तो जाके इस प्लेलिस्ट को आप लोग देख सकते हैं, इसके अंदर डिफरेंट कंट्रीज़ हैं। तो होपफुली आपको ये वाली वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर। Thank you so much guys, आपने हमें इतना टाइम दिया, धन्यवाद।